अस्सलाम वालेकुम, welcome to my YouTube channel Mshusain Vlogs में। दोस्तों आज एक न्यू टॉपिक लेकर आया हूं, आपको इसमें दो फ़ोटो दिखाएंगे और आपको चूज़ करना है कि दोनों के चेहरों में क्या अंतर है, यानी Sunni Vs ahle Hadis, यानी अहले सुन्नत वल जमात वर्सेस अहले हदीस उलमा। तो आप दोनों उलमा में आपको देखना है किन के चेहरे नूरानी है। और याद रखिए का उलमा फरमाते हैं जिनके चेहरे देखो खुदा याद आ जाए तो समझ लो वो ईमान वाले हैं। तो आज इसी चीज़ को रिवील करेंगे हमारे यूट्यूब चैनल में। और देखने से पहले चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कीजिए और बहुत ही मज़ेदार वीडियो होने वाला है। आपको ये दिखाएंगे, दोनों उलमा को दिखाएंगे, सुन्नी उलमा वर्सेस अहले हदीस उलमा, दोनों को देखना है और दोनों में फ़र्क करना है किन के चेहरे नूरानी हैं, किन के चेहरे को देखने से आपको खुदा याद आया। अगर जिनके चेहरे देखकर खुदा याद आ जाए तो कमेंट बॉक्स में उन उलमा को लिखना सुन्नी है तो सुन्नी उलमा जिंदाबाद, अहले हदीस है तो अहले हदीस उलमा जिंदाबाद। अब देखते हैं दोनों में फ़र्क क्या है और दोनों की पहचान क्या है। तो बहुत ही मज़ेदार वीडियो होने वाला है, तो कमेंट करना ना भूले और ज़रूर ज़रूर कीजिएगा, साथ में लिख दीजिएगा सुन्नी है तो जिंदाबाद, वहाबी है तो जिंदाबाद लिखेगा। दोनों में मज़ेदार है और कमेंट कीजिए, ज़रूर बताइए कि आपको किन के चेहरे ईमान वाले लगे, किन के चेहरे नूरानी लगे और किन के चेहरे को देखकर आपको खुदा याद आए। तो इन चीज़ों को देखिए और फिर मज़ा लीजिए। पहले चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। चलिए हमारे साथ वीडियो को देखिए। तो गाइस देखिए यहाँ पर दो तस्वीरें हैं, एक सुन्नी उलमा अहले सुन्नत वल जमात, दूसरा वहाबी उलमा यानी अहले हदीस उलमा। अब दोनों में चेहरों को देखिए, किन के चेहरे आपको नूरानी लगते हैं, फ़ैसला आपको करना है। और कमेंट बॉक्स में जाइएगा, वहाँ आप अगर सुन्नी है अहले सुन्नत वल जमात में से है तो लिखिए अहले सुन्नत सुन्नी उलमा जिंदाबाद लिखिए, और अगर आप अहले हदीस है तो आप वहाँ लिख दीजिए अहले हदीस जिंदाबाद। तो दोनों फ़र्क आपको समझना है कि दोनों के चेहरे को देखिए किन के चेहरे नूरानी है, क्योंकि याद रखिए जो ईमान वाले होते हैं उनकी ईमान की रोशनी चेहरे पे होती है, ईमान की बरकत से जो है उनका चेहरा चमकने दमकने लगता है। और जिनके दिल में ईमान ना हो उनके चेहरे में चमक नहीं होती है, चाहे वो बंदा काला क्यों ना हो, चाहे कितना कलोटा क्यों ना हो, लेकिन जब उसके दिल में ईमान की रोशनी होती है तो उसके चेहरे पर उस रोशनी का असर होता है, एक नूरानी सा चेहरा होता है। अब दोनों उलमा को देखिए, फ़ैसला ख़ुद आपको करना है किन उलमा, दोनों अहले हदीस और सुन्नी उलमा में किन के चेहरे आपको नूरानी लगे। अगर आप देखेंगे लेफ़्ट में देखेंगे तो सुन्नी उलमा है और राइट में देखेंगे तो अहले हदीस उलमा को देखेंगे। तो फ़ैसला आपको करना है कौन से उलमा दोनों में से आपको पसंद आए। अगर आप सुन्नी उलमा को लाइक करते हैं तो लिख दीजिए सुन्नी उलमा जिंदाबाद, अगर अहले हदीस को लाइक करते हैं तो अहले हदीस उलमा जिंदाबाद लिख दीजिए। लेकिन फ़ैसला आपको करना है ईमान वाले कौन हैं।
और किन के चेहरे नूरानी हैं, किन के चेहरे को देखने से खुदा याद आएगा। तो देखिए, क्योंकि उलमा फरमाते हैं जिनके चेहरे को देखो तो तुम्हें खुदा याद आ जाए तो समझ लो वो अल्लाह के महबूब और नेक बंदे हैं। और इन्हीं अल्लाह वालों के बारे में फरमाया है, अला इन्ना औलिया अल्लाहि ला खौफ़ुन अलैहिम वला हुम यहज़नून, यानी जो अल्लाह के नेक बंदे होते हैं ना उन्हें कोई खौफ होता है ना कोई गम होता है, जिन्हें वली अल्लाह कहा जाता है। तो दोनों को चेहरे को देखिए, फ़र्क आपको महसूस करना है किन के चेहरे नूरानी है और किन के चेहरे नूरानी नहीं है, फ़र्क आपको महसूस करना है। और उलमा ही हमारी शान होता है, हमारे ताज होते हैं, दोनों में।